हे दोस्तों, welcome है आपका फैंटेसी एक्सपर्ट न्यूज़ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। विमेंस बिग बैश लीग का हम लोग मैच नंबर टेन कवर करने जा रहे हैं। ब्रिस्बेन हीट बनाम होबार्ट हरिकेन्स के बीच में मैच होगा, जो कि जंक्शन ओवल Melbourne में, जो कि Melbourne रेनेगेड्स का होम वेन्यू रह चुका है पास्ट के अंदर। अभी फिलहाल मिक्स्ड गेम यहाँ पर जो है वो चल रहे हैं। तो हीट वर्सेस होबार्ट का ये मैच है। हीट की बात करते हैं, दोनों मैच खेले, दोनों अच्छी तरीके से इन्होंने विन किए। वहीं होबार्ट ने पहला मैच अच्छा विन किया था, सेकंड मैच में सिडनी थंडर ने बाउंस बैक किया और इनको हराया था। तो दो में से एक मुकाबला इन्होंने जीता है, उन्होंने हारा है। तो टीम कैसे बनेगी, क्योंकि काफ़ी प्लेयर्स जो हैं वो इंक्लूड हुए हैं, प्लेइंग इलेवन में चेंजेस भी होंगे, क्या चेंजेस हैं उसको लेके हम लोग डिस्कशन करते हैं। उससे पहले इंपॉर्टेंट है कि Pitch Report आप लोग समझिए। जंक्शन ओवल Melbourne, अगर इस विकेट को आप लोग देखेंगे यानी पिच को देखेंगे तो आपको कुछ ना कुछ नॉर्थ सिडनी ओवल जैसी पिच मिलती जुलती नजर आएगी। ज़्यादा ग्रास कवरिंग विकेट नहीं होते हैं, इसीलिए स्कोर्स भी बहुत ज़्यादा नहीं बनते हैं यहाँ पर। थोड़ी स्लोअर साइड वाली की विकेट आप लोग इसे कह सकते हैं, स्लोअर साइड भी नहीं कह सकते, I think कि बैलेंस ट्रैक आप लोग इसे कह सकते हैं, क्योंकि पास में स्कोर्स भी यहाँ पर बने हैं, क्योंकि हीट वगैरह यहाँ पर खेली थी तो 180 एबो भी स्कोर्स बनाए हैं। तो मैं सबसे पहले आपको एक्सेल शीट की तरफ लेके चलता हूँ, जिससे आपको क्लियरली पता लगेगा कि कैसे जो है यहाँ पे स्कोर्स बन रहे हैं। सबसे पहले मैं जूम इन करता हूँ और लास्ट के 10 मैचेस देखिए, विमेंस बिग बैश लीग की ही मैं बात करूंगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए आप लोग 156 बना, 144, 159, 190, 154, 167। देखो 1 2 3 4 5 6 बार ऐसा हुआ है कि 150 के अराउंड अराउंड टोटल तो बना ही बना है। तो मैं क्या मान सकता हूँ, एवरेज स्कोर जो है ना वो यहाँ पे ये देखिए 135 के अराउंड हम लोग मान सकते हैं कि इतना तो टोटल बनता ही है। अब जब 135 का टोटल बनता है और विकेट्स भी देखो ऐसे पांच गिरते हैं, पाँच चार पाँच इस तरीके से विकेट गिरते हैं, तो इस तरीके की ट्रैक हम लोग कह सकते हैं कि थोड़ी बैलेंस साइड वाली ट्रैक रहेगी, जहां पर बहुत ज़्यादा बॉलर्स को मदद नहीं है, बहुत ज़्यादा बैटर्स को भी मदद नहीं है। तो आपके कॉम्बिनेशन बिल्कुल स्ट्रिक्ट होने चाहिए, आपको बिल्कुल बैलेंस बनाना पड़ेगा कॉम्बिनेशन। ऐसा नहीं है कि वन साइडेड टॉप के बैटर्स को आप लोग सीवीसी कर रहे हैं, आपका ध्यान होगा ऑलराउंडर्स और मेन बॉलर्स की तरफ, ठीक है। ये एक पॉइंट मैं यहाँ मेंशन करता हूँ, ऑल आपका ध्यान होना चाहिए कहाँ पे, ऑलराउंडर प्लस मेन बॉलर्स है ना, इन्हीं की तरफ आपको सीवीसी करना चाहिए, ज़्यादा रिस्क आपको जो है वो नहीं लेना चाहिए, ठीक है, ये ध्यान रखना है। यहाँ से स्पेलिंग मिस्टेक है, ये इग्नोर कीजिएगा, ठीक है, ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। मैं आपको बता देता हूँ चेज करने वाली टीम ने विन किया है क्या, आगे मैं स्कोर आपको दिखाऊं, इससे अच्छा यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके बताता हूँ आपको। देखो 27 विकेट्स फर्स्ट इनिंग में मिले हैं पेसर्स को और 30 सेकंड में, स्पिन को भी 26 और 28, that means equally help है यहाँ पे लास्ट के 10 मैच को अगर हम लोग एनालाइज करते हैं। प्लस लास्ट के जो 10 मैचेस रहे हैं उसमें बैटिंग फर्स्ट वाली टीम को एडवांटेज रहा है। ऐसा लगता है कि सेकेंड इनिंग में आते आते विकेट थोड़ा स्लो हो जाता है।
ऐसा होना तो नहीं चाहिए, बट देखते हैं कैसा होता है। वैसे हम लोग लाइव Pitch Report देखेंगे तो उससे हमारी और भी बेटर टीम्स जो है वो बन जाती हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना है। कंक्लूजन क्या है, बैलेंस टीम आपकी बननी चाहिए। ओवरऑल आपके अंदर इंपॉर्टेंट बॉलर्स होंगे, इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर्स और मेन बैटर जो कि स्कोर कर सकते हैं उन्हीं को बैक करना चाहिए। पार्ट टाइमर की तरफ आपको ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। खैर मैं आपको पिच बताऊंगा कौन से प्लेयर को लेना चाहिए। आप लोग Telegram चैनल से मेरे जुड़ सकते हैं, टीम्स में आपको यहाँ पर अपडेट कर सकता हूँ। टीम न्यूज़ की बात करते हैं। होबार्ट ने अपना थर्टीन मेंबर का अनचेंज स्क्वाड अनाउंस किया है, सेम स्क्वाड यानी लास्ट में था जो लास्ट वीडियो में मैं, मैंने बताया था। ब्रिस्बेन हीट की तरफ से थर्टीन मेंबर का स्क्वाड है और लॉरेन विनफील्ड जो कि आपको पता है इंग्लिश प्लेयर थी इंग्लैंड की विमेंस की, जो टेम्पररी रिप्लेसमेंट थी जेमिमा रोड्रिगेज की, तो रोड्रिगेज उनके प्लेस पे अब आ चुकी है, जुड़ चुकी है टीम से, तो वो आपको खेलती हुई नजर आएगी, विनफील्ड नहीं खेलेगी। और लुसिंडा ब्रुकी है, उनको भी स्क्वाड के अंदर ऐड किया गया है कायरा होम्स के प्लेस पे, ठीक है, ये ध्यान रखना है। हीट हेड टू हेड में बात करते हो तो फेवरेबल है भैया हीट पूरी तरीके से, नाइनटीन में फोर्टीन विन किए और फोर, फोर मैचेस ही होबार्ट हरिकेन्स ने विन किए हैं। प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं, चेंजेस यही दिखेगा आपको, रॉड्रिग्स आ जाएगी सीधी विनफील्ड के प्लेस पे, बाकी सेम प्लेइंग इलेवन आपको देखने को मिल जाएगी। देखो एक चीज मैं अगेन आपको कह रहा हूँ, मेरी अपनी प्रीवियस वीडियो में भी देखिएगा, ग्रेस हैरिस स्पिन की बहुत अच्छी प्लेयर है, तो इसको आपको बैक करना चाहिए। भले ही दो मैचेस जो गए वो अच्छे नहीं गए हो, लेकिन ये बड़ी प्लेयर है, ये हिट करती है और सीधे बाउंड्री में डील करती है। आपने देखा लास्ट में आते ही कैसे किया था, स्टार्ट किया और उसके बाद एक दो बॉलों के अंदर ही सिक्स इसने लगा दिया, दस एक रन बनाए थे इसने, तो ये हीटर है। ये जितने भी रन बनाएगी थर्टी थर्टी फाइव जो भी बनाएगी, अच्छी हेल्दी स्ट्राइक रेट से मिलाएगी तो आपको पॉइंट्स भी दिलाएगी, ये ध्यान रखना है, ठीक है। और फील्डर तो बहुत अच्छी है, ठीक है। आ, बाकी लूसी हैमिल्टन, लुसिंडा ब्रुकी आपको बेंच पर मिलेंगी। पावर प्ले के अंदर हैनकॉक, जोनासन, शिखा पांडे और साइना जिंगर है, जो कि जनरली चार ओवर का होता है, वैसे छह होना चाहिए था, लेकिन इन्होंने पावर सर्च और इंक्लूड किया है क्योंकि हर साल कुछ ना कुछ नया ये एडिशन करते ही रहते हैं। डेथ के अंदर हैनकॉक, एंडी क्लर्क और जेस जोनासन आपको मिलेगी, जिसमें से हैनकॉक और जेस जोनासन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, एंडी क्लर्क से कम ज़्यादा ओवर ये थोड़े करवा रहे हैं। होबार्ट की तरफ से सेम प्लेइंग इलेवन होनी चाहिए। लीजेली वैट ओपन करेंगी, वेरी है, उसके बाद में विलानी है, हीदर ग्राम, क्लोए ट्रोयन, टबेथा सिविल है, उसके बाद में कैथरीन ब्राइजे है, मॉली स्टर्नो है, लॉरेन स्मिथ और कैली विल्सन है। ये इनकी प्लेइंग इलेवन रहेगी। रज जॉनसन को या जॉय, क्योंकि दोनों में से एक को अगर टीम लाना चाहे तो ला सकती है। किसके प्लेस पे? कैली विल्सन के प्लेस पे यहाँ पर हो सकता है कि टीम जो जॉय कुकी है उनको टीम बैक कर सकती है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और रज जॉनसन को लाती तो भी अच्छी ही होगी ऑलराउंडर, सेवेली के प्लेस पे या किसी के प्लेस पे इनको लेके आना चाहिए, क्योंकि रज जॉनसन बैटिंग कर सकती है, जैसा कि टी ट्वेंटी स्प्रिंग में हमने देखा है, ठीक है। बाकी ऑलराउंडर है वो। यहाँ से प्लेयर्स किसको पिक करना है आगे आपको मैं बताऊंगा, अपनी टीम्स क्रिएट करूंगा तब, या फिर रिसेंट फॉर्म में। पावर प्ले में कैथरीन ब्राइजे स्टार्ट कर रही है, Molly Stiernow, Heather Graham, Lauren Smith, दो स्पिनर दो पेसर के साथ में स्टार्ट कर रही है टीम। डेथ फेज में कैरी कर रही है डेफिनेटली, और यहाँ से हीदर ग्राम है, कैली विल्सन और स्टर्नो आपको बॉलिंग कर रही है। स्टर्नो का आंकड़े काफी बेहतर है, चाहे वो हेड टू हेड हो, चाहे वो वेन्यू हो। स्टर्नो सबसे बड़ी गेम चेंजर पिक बन सकती है इस मैच की। देखिए आप लोग हेड टू हेड के नंबर्स अगर आप लोग फॉलो करते हैं तो विलानी का एवरेज सबसे बेस्ट तो नहीं कहेंगे, लेकिन सबसे ज़्यादा स्कोर किया है, एक ही हाफ सेंचुरी है। इसीलिए मेरी अपनी फैन कोड वीडियो आप लोग जाके देखेंगे, मैंने इनको प्लेयर्स टू अवॉइड में रखा हुआ है। लास्ट मैच में भी अवॉइड रखा था, अगेंस्ट द थंडर गेम था, वहां पर भी 25 रन ये कर गई थी, लेकिन फिर भी अवॉइड वाली लिस्ट में ही रहेंगी अभी भी। सूजी बैट्स नहीं है, ग्रेस हैरिस रखना चाहिए, देखो कंसीडर कर सकते हैं इसको। डैनी वैट तो रखेंगे ही सभी, रेडमाइन मस्ट होंगी क्योंकि विकेट कीपिंग कर रही है, कैरी भी मस्ट होंगी, इनको हम लोग अवॉइड नहीं कर सकते, ऑलराउंडर ली भी ऑलमोस्ट आपकी टीम में मिलेंगी, ये विकेट कीपर बैटर है। हीदर ग्राम भी होगी, जोनासन, ये तो हमारी टीम के पार्ट रहने ही वाले हैं। ये स्टेट्स मैं आपको बता रहा हूँ, जस्ट आप लोग स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं ताकि आपको अंदाजा रहे कि क्या कौन सा प्लेयर कैसा खेल रहा है टीम्स के अगेंस्ट में और वेन्यू के ऊपर। ये और भी प्लेयर्स है बैटर्स। यहाँ पर हेड टू हेड में विकेट्स किसने लिए, देखो जेस जोनासन, मॉली स्टर्नो दोनों स्पिनर, एक लेफ्ट आर्म स्पिन डालती है, एक ऑफ ब्रेक बॉलिंग डालती है, दोनों के twenty eight twenty eight wickets है, ऑलमोस्ट मैचेस भी सेम ही खेले हैं, तो ये दोनों क्रूशियल सिलेक्शन होंगे। और ओवर्स भी हेल्दी ओवर्स इन्होंने डाले सिक्सटी और sixty one point five over. Molly Sterno बहुत बड़ी गेम चेंजर हो सकती है इस मैच के अंदर, ये ध्यान रखना है आपको, है ना, क्योंकि आप देखेंगे सामने अपोजिशन में कौन कौन मिल रहा है आपको। जेस जोनासन लेफ्टी मिल जाती है और एक और बैटर है जो लेफ्टी है, ठीक है, तो दो दो लेफ्टी रेड माइन है, ठीक है, तो मिल जाएंगी अच्छी खासी, तो ये ध्यान रखना है। स्टर्नो के पास में अच्छा खासा चांस है इस मैच में। हालांकि लॉरेन स्मिथ भी है जो ऑफ ब्रेक बॉलिंग डालती है, पर स्टर्नो विकेट टेकर बॉलर है। उसके बाद में कैरी तो होंगी ही है, खैर आप लोग स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए किसने किसने विकेट्स जो है वो लिए हैं। मैं सीधा वेन्यू पे बात करता हूँ। वेन्यू से आपको क्लियर कट सजेशंस मिल जाते हैं कि ये बैटर्स को डोमिनेट करती हुई विकेट है या बॉलर्स को डोमिनेट करती हुई विकेट है। आप लोग देखिए विलानी का 49 का एवरेज है 22 मैचेस में, दैट मीन्स कि अच्छी खासी विकेट है, जो कि मैंने आपको आगे ही बताया कि बैलेंस विकेट है, ऐसा नहीं कि नॉर्थ सिडनी जैसी ही है, लेकिन उससे मिलती जुलती विकेट आपको देखने को मिलेगी। खैर हम लोग लाइव पिच रिपोर्ट देखेंगे, उसके अकॉर्डिंग और भी टीम हम लोग क्रिएट करेंगे, तो ध्यान रखेंगे इस चीज़ का, ठीक है। 40 का एवरेज ली का है, यहाँ पे एक हाफ सेंचुरी एक सेंचुरी लगा चुकी है, मस्ट होंगी। जेस जोनासन को अवॉइड नहीं कर सकते, 57.3 का एवरेज है, और क्यों है क्योंकि नोट आउट्स काफी गई हैं, फिर भी मस्ट रहेगी, 4-5 पे जनरली बैटिंग करी जाती है। क्लोए ट्रॉयन लास्ट मैच में ज़्यादा अपॉर्चुनिटी नहीं मिली थी, आई थिंक बॉलिंग भी इन्होंने नहीं किया था, तो थोड़ी रिस्की सिलेक्शन फिर बन जाती है। लेकिन वुमेन्स के गेम का कुछ नहीं कह सकते हैं, एक मैच में ओवर नहीं किया लाइक कैली विल्सन, उससे पहले मैं तो इन्होंने ओवर ही नहीं किया था और इस गेम में ओवर डाल गए थे, तो वैसा हो सकता है। तो क्लोए ट्रॉयन अगेन मस्ट होंगी, रखना चाहिए आपको टीम के अंदर, ठीक है। बाकी किसी के खास आंकड़े नहीं है। विकेट्स में मॉली स्टर्नो देखो अगेन नाम है 22 में 36, वहां पर क्या था 18 में 28 और यहाँ पर 22 में 36, यानी 12-14 विकेट्स अपने मैचेस से ज़्यादा ले ही रही हैं। सबसे बड़ी गेम चेंजर हो सकती है इस गेम की, हो सकता है आपके अपोजिशन अवॉइड करने का भी रिस्क लें। खैर हम लोग देखेंगे कैसे टीम बनेगी। जोनासन हीदर ग्राम तो मस्ट होगी, अवॉइड नहीं करना चाहिए। रिस्क लेना है तो एक ही प्लेस बचेगा आपके पास में, शायद वो निकोला हैनकॉक होगा। खैर हम लोग देखेंगे आगे। रिसेंट फॉर्म आप लोग देख लीजिए, मैं टीम के अंदर ही बताऊंगा किसको रखना चाहिए किसको अवॉइड करना है। आप लोग रिसेंट फॉर्म का भी स्क्रीनशॉट आप अपने लिए निकाल सकते हैं, ठीक है। होबार्ट की तरफ से पॉइंट सेवन फाइव पे स्पीड कर लीजिए या पॉइंट टू फाइव पे, क्योंकि आपको स्क्रीनशॉट निकाल लेंगे, है ना, उससे सही रहेगा आपको लिए। यहाँ से भी आप लोग स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। मैं सीधा चलता हूँ मैचअप्स की तरफ, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। ग्रेस सीरीज जो कि मैं अपने प्लेइंग इलेवन में आपको बता चुका हूँ कि स्पिन को बहुत अच्छा खेलती है, हिटर है, स्पिन की हिटर है और पेस को भी अच्छा धोती ही है ये। तो हैरिस मेरे ख्याल से अभी भी पॉजिटिव साइंस है, आपको पिक करना चाहिए। रॉड्रिक्स आप लोग देख लीजिएगा, अगर बैटिंग विकेट है तो ठीक ठाक पिक कर सकते हैं हम लोग, अदरवाइज इन्हें भी अवॉइड करने का रिस्क ले सकते हैं। रेडमाइन मस्ट होगी, चार्ली नॉट दोनों को अवॉइड नहीं करना चाहिए, क्योंकि रेडमाइन विकेट के पीछे से पॉइंट भी दे सकती है, तो वो एक थोड़ा सा ध्यान में मैं रखूंगा, इसीलिए मेरी टीम की पार्टी ये रहने वाली है। अगर स्टर्नो वाला मैचअप्स आप लोग फॉलो कर रहे हैं ऑफ ब्रेक बॉलिंग, क्योंकि लॉरेन स्मिथ और स्टर्नो सामने होंगी, तो रेडमाइन के ऊपर और लीजेली, इन दोनों में से एक को आप एक विकेट कीपर के साथ में भी जा सकते हैं। फिलहाल के लिए दोनों मस्ट हैं। लॉरा हैरिस, साइना जिंगर अवॉइड करना है दोनों को आपको। जेस जोनासन रखेंगे, एंडी क्लर्क ओवर नहीं किया लास्ट मैच में, अब हो सकता है लास्ट मैच जो शायद एक ओवर या ओवर नहीं किया था, मैंने पूरा सही से नहीं देखा, लेकिन अपॉर्चुनिटी कम मिल रही तो थोड़ी रिस्की सिलेक्शन है। लीजली, डैनी वैट, अब देखेंगे Danni Wyatt against the left arm spin परेशान हुई है, परेशान हुई है। मैंने अपनी प्रीवियस वीडियोस में भी आपको बताया था, थंडर वाले में भी मैचअप्स बताए थे कि थोड़ा सा परेशान होती है लेफ्ट आर्म स्पिन के अगेंस्ट में, और जेस जोनासन ने डिसमिस किया है। स्ट्राइक रेट, स्ट्राइक रेट तो आपको अच्छा ही मिलेगा क्योंकि ये हिटिंग करती है। और Lizelle Lee against the Hancock, against the pace थोड़ा स्ट्रगल इनका रहा है, और अगेंस्ट द स्पिन भी, भी। तो लीजे ली और रेडमाइन है, ये दो सिलेक्शन है, आप लोग देख लीजिएगा किसको लेना है, क्योंकि मैं मिनी कॉन्टेस्ट खेलूंगा तो I think कि मैं दो मल्टीपल टीम्स के साथ में जाऊंगा, एक टीम में दोनों होंगी और एक टीम में मेरी टीम में शायद हो सकता है लीजे ली ही देखने को मिले और रेडमाइन अवॉइड कर जाऊं, ऐसे चांसेस ज़्यादा बनेंगे, ठीक है। फिलहाल के लिए दोनों को रखना चाहिए आपको। विलानी अवॉइड करूंगा, निकोला केरी मस्ट है, हीदर ग्राम रखनी चाहिए आपको अपनी टीम में। कैदिन ब्राइस है, पावर प्ले में बॉलिंग कर रही हैं तो किसी एक आध मेगा कॉन्टेस्ट में हम लोग रख सकते हैं इसे, ग्राम के प्लेस पे भी रखा जा सकता है। क्लोए ट्रोयन रखना पड़ेगा क्योंकि कभी भी बॉलिंग डाल जाएगी और बैटिंग बहुत कम बैटिंग से कंट्रीब्यूशन इनका देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये थे आ, सब कुछ नंबर्स वगैरह, आप लोग स्क्रीनशॉट यहाँ भी निकाल सकते हैं, ओवरऑल करियर परफॉर्मेंस कैसा इनका रहा है, ठीक है। बॉलिंग से भी आप लोग देख लीजिए ताकि आपको पूरी प्रॉपर हेल्प हो जाएगी। यहाँ से भी आप लोग देख लीजिए। और सूजी बेट्स के क्या ही कहना, सबसे ज़्यादा टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में भी स्कोर है और यहाँ पर भी है, ठीक है। मैं सीधा चलता हूँ अपने टीम्स की तरफ, कैसे टीम आपको बिल्ड करनी चाहिए, ठीक है। टीम कैसे बिल्ड होगी हमारी, डाउन करते हैं होबार्ट, और सुबह छः बजे उठ जाइएगा, मैं ट्राई करूँगा उठ जाऊँगा क्योंकि अलार्म लगा के अब मैं सो रहा हूँ।
रेड मायने में अपनी टीम में रखूंगा, लीजेली अपनी टीम में होंगी, विराट हैरिस। देखो रखने में तो चारों को रख सकते हैं, अगर मैचअप्स की तरफ जाएंगे तो फिर आप लोग एक ये कर सकते हैं कि विराट के ऊपर रिस्क ले लीजिए, ठीक है। मैंने लास्ट मैच में बोला था कि विराट फ्लॉप हो सकती है, वीडियो में बोला था, लेकिन एज अ प्लेयर सेफ्टी के लिए हमने इसको रखा था। अब ये पिच देख के हम लोग क्लियर करेंगे कि विराट को रखना है या ग्रेस हैरिस को रखना है। ग्रेस हैरिस हीटर है, ये ध्यान रखना है, और विराट भी हीटर है। तो I think एक दो तीन मैं अभी प्रीफर कर रहा हूँ। निकोला केरी मेरी टीम में, ग्राहम मेरी टीम में है, और यहाँ से मॉली स्टर्नो मैचअप्स को ध्यान में रखते हुए रख रहा हूँ। अब यहाँ से शिखा पांडे और फिर जेस जोनासन, चार्ली नोट और फिर रॉड्रिक्स आप लोग देख लीजिएगा रखना है या नहीं, इसीलिए मैं ग्रेस हैरिस को थोड़ा प्रीफर कर रहा था अपनी टीम के अंदर। और एक फाइनल सिलेक्शन कौन हो सकता है, या तो वो हैनकोक हो सकती है या वो कैदिन ब्राइजे हो सकती है या पार्सन, आप लोग देख लीजिए। ये ऑफ ब्रेक डालती है, चार्ली नोट भी ऑफ ब्रेक डालती है, और लेफ्टी बैटर्स में केवल आपको क्या मिल रहा है, एक यहाँ से निकोला केरी मिल रही है। तो I think ये पार्सन और नॉट, इन दोनों में से एक का ही सिलेक्शन आपको करना चाहिए। इन दोनों में से आप लोग देख लीजिए किसको ऐड करना है। मैं यहाँ से हैनकोक को या फिर कैदिन ब्राइजे, इन दोनों में से एक तो अपनी टीम के अंदर मैं सेलेक्ट करूंगा। फिलहाल के लिए मैं अभी कैदिन ब्राइजे को अपनी टीम के अंदर डाल रहा हूँ। आप चाहें तो ट्रायन को डाल सकते हैं, बैटिंग ऑर्डर थोड़ा ऊपर है, ठीक है, आपकी चॉइस है। लेफ्ट आर्म स्पिनर है और एक लेफ्टी यहाँ आ जाएगी, एक लेफ्टी यहाँ आ जाएगी ऊपर, तो थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा। और रॉड्रिक्स थोड़ा स्पिन को अच्छा खेलती है, तो वो एक सबसे बड़ा रिस्क रहेगा। तो फिर कैदिन ब्राइजे I think की बेटर ऑप्शन आपके लिए हो जाएगी, ठीक है। वैसे होने को कुछ भी हो सकता है, लेकिन एज पर एनालिसिस अगर हम लोग चलेंगे थोड़ा थोड़ा तो क्लियर चीज़ें होती जाएगी। कैप्टनसी के लिए निकोला केरी और जेस जोनासन, ये दो बेटर ऑप्शन है। मेरे ख्याल से आपको जोनासन के साथ में कंटिन्यू करना चाहिए, क्योंकि जोनासन विकेट टेकर बॉलर है, विकेटलेस बहुत कम जाती हैं, तो इनके साथ में कंटिन्यू करेंगे। वाइस कैप्टन यहाँ से निकोला केरी के साथ में जा रहे हैं। ये मेरी फर्स्ट टीम बनती है एज अ मेगा कॉन्टेस्ट भी और एज अ स्मॉल लीग जैसा आप लोग कंसिडर करना चाहें वैसा, ठीक है, जिसमें दोनों विकेट कीपर को मैंने रखा है। टॉप ऑर्डर मैंने पूरा प्रीफर किया हुआ है, ठीक है। अब इसी के अंदर क्या रोटेशन आप लोग कर सकते हैं, आप लोग एक प्लेयर किसी पर रिस्क ले लिया, लाइक आपने रेड माइन है, क्योंकि दो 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 ये बॉलर है ना, मॉली स्टर्न और लॉरेन स्मिथ। अब पेसर देखिए एक दो और तीन, और यहाँ से कैली विल्सन का भरोसा नहीं, हीदर ग्राम और तो बराबर पेसर हैं दोनों के पास में, तो मैं ली के साथ में जा रहा हूँ, रिस्क ले रहा हूँ रेड माइने के ऊपर एक बार अवॉइड करने का। रेड माइने 79 पॉइंट्स दिए थे, 24 पॉइंट्स इन्होंने कैचेस से दे दिए थे। अभी फिलहाल के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, रिस्क ले रहा हूँ रेड माइने के ऊपर, ठीक है। आ, मैं ना पिक कर रहा हूँ किसको, अपने जो रॉड ये रॉड्रिग्स है इसको भी अभी नहीं ले रहा हूँ, है ना। मैं फिलहाल कंटिन्यू करता हूँ कैथरीन ब्राइस स्टर्नो, हीदर ग्राम, केरी, विराट और ली के साथ में। एक फाइनल पिक अगर कोई लेना है तो हैनकोक ओ पार्सन हैनकॉक के साथ में मैं जा रहा हूँ। ये मेरी टीम का एक और कॉम्बिनेशन है, सीवीसी अगेन सेम रहेंगे। मेगा कॉन्टेस्ट में इस टीम के साथ में मैं प्ले करने वाला हूँ, जिसमें रेडमाइने को ड्रॉप किया है। एक में मैंने आपको पहले ही बताया कि एक में इसको ड्रॉप करना पड़ेगा और एक में आपको ली के साथ रिस्क लेके रेडमाइने को पिक करना पड़ेगा। ये तीन कॉम्बिनेशन बन जाते हैं, एक तो स्मॉल लीग में दोनों के साथ में और ये, ठीक है। अब काफ़ी लोग क्या करेंगे आपके अपोजिशन यानी मेगा कॉन्टेस्ट में लोग क्या करेंगे, कैदिन ब्राइजो को नहीं लाएंगे, वो लेके आएंगे क्लोए ट्रेन को। तो ये एक रिस्क अच्छा भी हो सकता है क्योंकि पावर प्ले में कैदिन बॉलिंग कर रही है, अगर विकेट आ गया सरप्राइजली, क्योंकि पेसर है, स्कॉटिश प्लेयर है और विकेट्स निकल गए तो अच्छी बात है, तो हमारे लिए बेस्ट होगी क्योंकि क्लोए ट्रेन का भरोसा नहीं, बैटिंग ऑर्डर वैसे भी डाउन है और बॉलिंग करें या ना करें, ठीक है, ये ध्यान रखना है। मैंने दो टीमों में ले लिया कैथरीन ब्राइजो को, अब मैं यहाँ से क्लोए ट्रेन को अपनी टीम में बैक कर रहा हूँ। मॉली स्टर्नो को ले लिया है और मॉली स्टर्नो मस्ट मेरे लिए होने वाली है। रेडमाइना को मैंने मैचअप्स करके ही ड्रॉप किया था उस लास्ट वाली टीम के अंदर। अब यहाँ से ग्रेस हैरिस को हम लोग रिस्क ले रहे हैं और सॉरी ग्रेस हैरिस नहीं, ग्रेस हैरिस नहीं, डेनी व्याट के ऊपर या ली के ऊपर, एक के ऊपर रिस्क ले, ली के ऊपर रिस्क ले लेते हैं क्योंकि रोटेशन ही करने पड़ेंगे हमें। हैनकॉक को एक बार रहने देते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा ये भी बल्क में विकेट नहीं निकालती हैं, तो एक बार इनको छोड़ा है हमने। और पार्सन हैनकॉक क्योंकि डेथ में ये आ जाएगी, हैनकॉक को रख लेते हैं, ठीक है। ये मेरी टीम बन रही है अगेन। अब मैं क्या जा रहा हूँ, केरी के साथ में एज ए कैप्टन जा रहा हूँ। वाइस कैप्टन अब लोग मैं थोड़ा सा रिस्क लेना चाहूँगा चार्ली नॉट के साथ में, ये एक रिस्क रहेगा मेरा जो कि मैं मेगा कॉन्टेस्ट में लेता ही हूँ रिस्क। तो एक कैरी प्लस नॉट को मैंने रिस्क लिया हुआ है। ऑफ ब्रेक बॉलिंग डालती हैं, बैटिंग से ठीक ठाक कॉन्ट्रीब्यूशन कर सकती हैं, तो इनको मैंने वाइस कैप्टन अपनी टीम के अंदर किया हुआ है। अब एक टीम ऐसी कि जैसा सिडनी, नॉर्थ सिडनी जैसा कुछ आ, अच्छा स्कोर वाला विकेट रहा, तब हम लोग क्या कर सकते हैं, तब आप लोग क्या कर सकते हैं, रिस्क ले सकते हैं डैनी व्याट के ऊपर, क्योंकि मैचअप्स को अगर ध्यान रखेंगे जोनासन वाले तो फिर आप लोग सीवीसी नहीं कर पाएंगे। तो देख लीजिएगा मैं क्या करता हूँ, जोनासन को ही कैप्टन कर देता हूँ और इस मैचअप्स को मैं फॉलो कर लेता हूँ डैनी व्याट वाले, और मैं यहाँ से बैक कर लेता हूँ किसको, लीजे ली को, ठीक है। ये मेरी टीम में अगेन ये मैचअप्स को ध्यान रखा, कैप्टन मैंने जोनासन को कर दिया है और वाइस कैप्टन में यहाँ से बैटर किसी के साथ में ली और रेडमैन दोनों सेफ नहीं है, तो आपके पास में कोई और अपॉर्चुनिटी है ही नहीं। स्टैंडर के साथ में जाना चाहें तो दो विकेट निकल गए तो वो अच्छी बात हो जाएगी। तो Jess Jonassen plus Molly Stiernow, ये एक मेगा कॉन्टेस्ट का कॉम्बिनेशन है। लाइक मैंने एलिसा पेरी प्लस आपको जो मैग लैनिंग वाला कॉम्बिनेशन था ना, जैसे वो चला था, वैसे उस तरीके से ये भी कॉम्बिनेशन है मेगा कॉन्टेस्ट को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि केरी के साथ में सब जाएंगे, ग्राहम के साथ में सब जाएंगे, स्टर्नो के साथ में कोई नहीं जाने वाला, रेड माइने के साथ में कोई नहीं जाने वाला, प्लस हैरिस को भी हो सकता है काफ़ी लोग अवॉइड करें, ठीक है। तो ये मेरी टीम से जो कि मैंने आपको बना के बताई है। रॉड्रिक्स अगर आपको रोटेट करना है तो आप लोग कर सकते हैं, मैं थोड़ा आ, अपनी टीम में ये जो प्लेयर सिलेक्शन है उनके साथ में ही जाना चाहूँगा। तो होपफुली आप लोग टीम्स को फॉलो करेंगे और बेस्ट टीम्स जो है वो क्रिएट करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.